kelanchal times, हर खबर पर हमारी नज़र।
शायद यह बात सच है कि महिलाएं कहीं भी सुरक्षित नहीं हैं, चाहे वह घर हो, ट्यूशन हो, सड़क हो, रोड हो, कहीं भी हो, वह किसी के सामने अपने आप को महफूज नहीं रख सकती। तो ये एक मामला सामने आया जहां राजस्थान में एक पति ने अपनी पत्नी को मारपीट करके निर्वस्त्र कर पूरे गांव में घुमाया। जाने हमारे साथ क्या है पूरा मामला। राजस्थान के प्रतापगढ़ जिले के धरियावाद में एक महिला को निर्वस्त्र कर घुमाने का मामला सामने आया है। पीड़िता के पति ने ही गांव वालों के सामने महिला को एक किलोमीटर तक दौड़ाया। घटना 31 अगस्त की है। शुक्रवार को वीडियो वायरल होने के बाद मामले का खुलासा हुआ। एसपी अमित कुमार ने बताया कि महिला की शादी डेढ़ साल पहले ही इस गांव के युवक के साथ हुई थी। इस घटना पर मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कहा कि सभी राज्य में इस तरह के अपराधियों की कोई जगह नहीं। महिलाओं ने देर रात police में शिकायत की। इसके बाद एफआईआर दर्ज की गई है। इसमें चौदह लोगों के नाम है। police ने पति समेत तीन लोगों को गिरफ्तार कर लिया है। इस बीच राष्ट्रीय महिला आयोग ने इस घटना की निंदा की है। आयोग ने राजस्थान के डीजीपी से मामले में फौरन एक्शन लेने को कहा और पाँच दिन के अंदर इस मामले में रिपोर्ट देने को कहा है। आरोपियों को शुक्रवार रात ही यह खबर लग गई थी कि police गिरफ्तार करने आ रही है। इसके बाद इन्होंने जंगल की तरफ भागने की कोशिश की। इससे इनके पैरों में चोटें आई हैं। हालांकि police ने तीन को गिरफ्तार कर लिया है। इनका अस्पताल में इलाज चल रहा है। बाकी आरोपियों की गिरफ्तारी के लिए police की छह टीमें गठित की गई हैं। तो वहीं जानकारी के अनुसार शादी के छह महीने बाद महिला पड़ोस के गांव उपला कोटा के एक युवक के साथ चली गई थी। महिला साल भर बाद 30 अगस्त को जब युवक के साथ वापस लौटी तो उसके ससुराल वाले उसे जबरन अपने गांव पहाड़ा ले आए। इसके बाद पति ने गांव वालों के सामने ही उसके कपड़े उतारे और निर्वस्त्र कर घुमा दिया। जो वीडियो वायरल हुआ उसमें वह जोर जोर से चीख रही है और छोड़ देने की गुहार लगा रही है। इस दौरान गांव के कई लोग सिर्फ देखते रहे और वीडियो बनाते रहे, लेकिन किसी ने पति को नहीं रोका। तो वहीं आपको बता दें कि महिला छह महीने की गर्भवती है।
kelanchal times, हर खबर पर हमारी नज़र।